हे गाइस अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक हो गए। तो आज हम बनाएँगे chicken ekka. तो चलिए इसकी recipe देखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये आधा किलो chicken ले लेंगे और उसमें हम एक अंडा डाल देंगे। अगर आपका एक किलो chicken है तो आप दो अंडा डालें इसमें। और उसके बाद हम ये पेस्ट डाल देंगे। ये हरा धनिया, हरी मिर्च और अदरक लहसुन का पेस्ट है। इसमें हरा धनिया ज़्यादा डालेंगे और तीखा आप आपके हिसाब से ऐड करें। ये तीन चम्मच हम ऐड करेंगे। उसके बाद हम ये वाइट पेपर पाउडर ऐड करेंगे। अगर आपके पास वाइट पेपर पाउडर नहीं है तो आप ब्लैक पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद अब हम ये कॉर्नफ्लावर ऐड करेंगे। ये एक चम्मच और एक छोटा चम्मच मैदा डालेंगे इसमें। मैदे का आटा ऐड करेंगे एक चम्मच। और इसके बाद अब हम थोड़ा नमक ऐड करेंगे। नमक अब आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करें। और अब हम इसमें ब्रेड क्रम्स ऐड कर देंगे। दो चम्मच दो चम्मच ब्रेड क्रम्स ऐड करने के बाद इसमें food कलर ऐड करेंगे। ग्रीन food कलर है ये, ग्रीन कलर। और इसमें एक लेमन स्क्वीज़ कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके मैरिनेट होने आधे घंटे के लिए रख देंगे। उसके बाद अब हम एक पैन में ऑयल ऐड करेंगे। अब हम ये chicken जो है इसमें फ्राई करेंगे ऑयल में, जो हमारा मैरिनेट किया हुआ chicken था। एक एक करके इसमें हम डालते जाएँगे chicken और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे पकाएँगे। उसके बाद अब हम जब तक chicken फ्राई हो रहा है, उसका सॉस रेडी कर लेंगे। आधा चम्मच विनेगर ले लेंगे, एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस ले लेंगे, one tablespoon green chilli sauce भर के ले लेंगे। उसके बाद अब हम इसमें डालेंगे dark soya sauce. Dark soya sauce भी हाफ टेबल स्पून ऐड करेंगे। इसमें भी सॉल्ट्स होते हैं नमक में, आप लोग इसलिए नमक उस हिसाब से ऐड करना। आधा चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करेंगे और पाव चम्मच शुगर ऐड करेंगे। आप हनी का भी यूज़ कर सकते हैं और थोड़ा सा ग्रीन food कलर ऐड करेंगे और ये साइड में रख देंगे। देखिए एक तरफ से chicken जो है वो कलर उसका थोड़ा चेंज हो गया है, ब्राउनिश स्पॉट्स आ गए, गोल्डन ब्राउन स्पॉट्स। अब हम इसे पलट लेंगे और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर दूसरी तरफ से भी पका लेंगे।
अभी हम इसे एक एक करके निकाल लेंगे। देखिए गोल्डन ब्राउन स्पॉट्स आ गए हैं। अंदर से थोड़ा कच्चा भी रहेगा तो चलेगा क्योंकि ये बाद में फिर सॉस में पकेगा। अब हम इसमें एक चम्मच ऑयल ऐड करेंगे उसी कढ़ाई में और थोड़ा बटर ऐड करेंगे। एक से दो चम्मच अमूल बटर ऐड करेंगे। इसमें पंद्रह से बीस काजू ऐड कर देंगे और इसे थोड़ा सा स्टर कर लेंगे। ये देखिए, थोड़ा स्टर कर लेंगे, गोल्डन ब्राउन हो जाए। उसके बाद ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्च बारीक चॉप की हुई है, ये दो चम्मच ऐड करेंगे हम। हरी मिर्च आप आपके टेस्ट के हिसाब से ऐड करें और इसे भून लेंगे तब तक अदरक लहसुन की जो है वो स्मेल ना चली जाए। अच्छे से इसे भून लेंगे, इसकी स्मेल जाने तक अदरक लहसुन की। उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। अभी इसके बाद हम इसमें इसे थोड़ा पकने देंगे दो से तीन मिनट। फिर इसमें हम जो हमने सॉस बनाए थे सारा Chinese sauce ऐड करके वो इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से पका लेंगे फिर से इसकी स्मेल जाने तक दो से तीन मिनट के लिए। और थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, अच्छे से पका लेंगे ऑयल सेपरेट होने तक। और ये फ्रेश क्रीम ऐड कर देंगे दो चम्मच भर के और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके फिर से एक मिनट के लिए पका लेंगे। फिर अब हम इसमें सॉल्ट ऐड कर देंगे। सॉल्ट आप हिसाब से ऐड करें आपके, क्योंकि जो हमने Chinese sauce ऐड की है उसमें भी सॉल्ट होता है। और इसे अच्छे से फिर से भून लेंगे। उसके बाद हम सारा जो हमारा फ्राइड chicken था वो सारा इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके इसे अच्छे से ढककर 10 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर पका लेंगे ताकि जो सॉस का फ्लेवर है वो सारा chicken में अच्छे से आ जाए। और इसमें अब हम cheese भी ग्रेट कर लेंगे। उसके बाद हम इसे ढककर 10 मिनट के लिए पका लेंगे। cheese ग्रेट करके, cheese आप आपके हिसाब से ग्रेट कर सकते हो।
फिर इसे ढककर 10 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर पका लेंगे ताकि सॉस जो है chicken अच्छा chicken में सॉस का फ्लेवर आ जाए। और ये देखिए हमारा chicken जो है वो पक गया है। अब हम ढक्कन हटा देंगे और इसे डिश आउट कर लेंगे। ये देखिए माशाल्लाह से हमारा chicken ekka जो है वो रेडी हो गया है। और अगर आप लोगों को हमारी ऐसी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें और बेल आइकन पर भी क्लिक करना ना भूलें ताकि आप लोगों को हमारी सारी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। अल्लाह हाफिज़।